कि ना हिंदु बनो ना मुसल्मान बनो, ना हिंदु बनो ना मुसल्मान बनो, बनो तो बनो पक्का और सच्छा इंसान बनो गुड ओर्निंग मौम भै तो वेल्कम टू बैक माई यूटूब चेनल और आज संडे है तो संडे स्पेसल एक वीडियो होना चाहिए यह देखिए अभी मैं बाल के सवर से नीचे उतर रहा हूं और मेरे पीछे अंबानी जी का विल्डिंग है मेरे सर के उपर यह देखिए यह जो मेरा उंगली है यह बिल्डिंग है तो आज हम कुछ बताने वाले हैं तो यह बात में अमल किजिएगा ओके तो वीडियो में बने रहें ज्यादा लंबा वीडियो नहीं लेंगे दस मिनट का वीडियो लेंगे पर बहुत अच्छा समझाएंगे आज बोलोग नहीं आज मोटिवेट होने वाला वीडियो है तो बने रहें वीडियो में ओके हां सुनिए अब जो है कि हम हैं अमजदली अंसारी मुंबई वाला टेक्सी ड्राइबर अरे यह बाबू समझे की नहीं समझे हां तो दोस्तों चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो आज का मोटिवेट वीडियो यही है मोटि ना मुसल्मान बनो बनो तो बनो पक्का और सच्चा इनसान बनो इनसान बन जाएंगे आपको देवी देवता वली पीर पेगंबर सब अच्छे लगने लगेंगे आप जब तक इनसान मुकमल नहीं बनते हैं आप अगर मुसल्मान बनते हैं किस केटेगेरी का मुसल्मान आ ये करते हैं और ये भी मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शम ये बज में हिदायत पे लाखों सलाम ये हम लोग पढ़ते हैं कुछ मुसलमान है ये चीज नहीं पढ़ते हैं इसे कियाम कहते हैं या नभी सलाम अलेका या रसूल सलाम अलेका या हबीब सलाम अलेका सलावातुला अलेका तो ये हो गिया मेरे फिताजी पढ़ते हैं हम पढ़ते हैं मेरे नसल मेरे खंधान बट एक मुसलमान होता है देबंदी वो कहते हैं को मानो हमारे नभी पाक हुजूर सलाला अलेका हर एक बात मानो फिर वो कियाम नहीं करते हैं कोई टोपी पहनते हैं तक दम सटा हुआ कोई टोपी पहनते हैं उठा हुआ वो हो गया बेरेली फिर कोई कहते हैं कि अहले सुन्त का शेर बबर कौन था अरशदुल कादरी तो यह अहले सुन्त का सेर बबर थे फिर देबंदी लोग अहले सुन्त का सेर बबर क्यों नहीं है देबंदी का कुरान एक है, सुन्नी का कुरान एक है, 24 नमबर, 32 नमबर, जितने भी खान, पठान, जितने भी दुनिया में, जितने भी परकार के मुसल्मान हैं, चाहे लंडन, दुबई, अमरीका, सौधी, जिस केंट्री में हैं, सब कुरान को एक कहीं तरीका से पढ़ते है सबका अलहम्दो एक ही है समझ रहे हैं ना बट ये हो गया मुसल्मान की कारियगरम इतनी परकार की है हाँ कोई कहते हैं हम सुननी है देबंदी को बेटी नहीं देंगे ताकि अवरत की कोई जात नहीं होती उसकी उतनी किसी की आउकात नहीं होती और एक सीने को अपने कड़ाएगी वो देखते ही देखते अपने जनम दाता की माँ बन बैठेगी और डुबो देगी इतनी दूद की करज में कि एक कतरा दूद का हक अदा हम मर्द जात नहीं कर सकते हैं औरत को हम क्या देंगे कि औरतवा हमारा गुलाम हो करजदार हो पर हम औरत का गुलाम है क परजदार है औरत नहीं तो औरत को भी हम ये जाती वादी में बाट चुके हैं ताकि उसकी कोई जात नहीं एक मेरे दोस्त है वेश्ट बेंगल का मैं नाम नहीं लेना चाहता बट अगर कोई रूबरू करना चाहता है तो मैं मिलवा सकता हूं वो लड़का हिंदू है और बर आज मुंबई में मेरे साथ मेरे पास रहते हैं तुमें का दिखा दू नई मानसी को चेंज करो कटर ना बनो अब यह हो गया मुसल्मान का अब बताते हिंदू का जी हां जिसने राम को मुहबत किया और सांथ हो गिया जैसिरी राम जैराम जी की मैं दिल्ली गिया हुआ था 2010 की बात है मेरा सेट को हम लोग सुबह सुबह बोलते थे और सेट राम राम और सेट जैराम जी की राम राम इससे कटरपंती नहीं होती है इससे मुहबत बढ़ती है और हम अक्सर वही कहते हैं कि मुहबद को बढ़ाया जाए, दिल को समाला जाए, दिल से दिल को मिलाया जाए, हिंदू मुसलिम ना किया जाए, हमारे आने वाले जेनरेशन किस हाल में रहेंगे, कहां जाएंगे, I can't believe me यार, सोच सकते हो, तो ना हिंदू बनो, ना मुसलमान बनो, अब हिंदू लोग क्या करते हैं, कोई यादव है, कोई सिंग है, कोई जेन है, कोई हरजन है, कोई चौन, कोई डॉम है, कोई तेली है, कोई भूया है, बहुत सारे परकार के हैं, जैसे खान, पठान, अनसारी, तो जितने भी बकलोल गिरी हैं हम मर्द जात करते हैं कुछ-कुछ औरतें भी हैं जो राजनितिक में आके अपना रोटी सेखती हैं हम कहते हैं सोसल मेडिया का जमाना है गियान बाटा करो अपने दिल की बात को बताया करो अवाम को समझाया करो कोई क्या कहते हैं मालूम है कोई कहते हैं 15 मिनट पका जागिर नहीं है मुसल्मान मुसल्मान है इन्सान रहें गे राजनितIG बढ़ पढ़े ना पढ़ाया करो हम मुसल्मान हैं, हमारे मुंबई में हजारों मित्र हैं, जो हिंदू हैं, पक्दम पंडीत, कटर कटर पंडीत जी हैं, मेरे मित्र, जो हमसे सुबह सुबह हाथ मिलाते हैं, ओ रमजद भाई कैसे हो, बड़ी हैं पंडीत जी, आप कैसे हैं, बड़ी हैं, बैटते हैं साथ में चाई पीते हैं इससे मुहबत बढ़ती है हम मर्द है वो मर्द है बाद में मुसल्मान बनो बाद में हिंदू बनो पहले मर्द बनो और जो मर्द बन गिया वो अच्छा इंसान बन जाएगा और जो अच्छा इंसान बन गिया वो सारे काइनात का जितने भी धरम है सब दुर्गा जी को पुजा करता है, कोई गनपती जी को पुजा करता है, कोई सीव जी को पुजा करता है, कोई पारवती जी को पुजा करता है, कोई सरस्फदी जी को पुजा करता है, कोई महादेव जी को पुजा करता है, हमारे मुसलमान में कितने किसीम के हैं यार, कोई अज चीज बार लेवे हम क्या बोल सकते हैं मेरा बाप का जो सोच है उनको मुबारुक हो जो मेरी सोच है वो मुझे मुबारुक हो जो तेरी सोच है वो तुझे मुबारुक हो बट आज अगर हम लोग ऐसे ही लड़ते रहे मरते रहे कटते रहे तो हमारे बच्चे का क्या होगा ए तो बात ऐसा है कुरान पढ़ो पहले पढ़ो वरतिलिल कुरान को तरतिल से पढ़ा जाए हाँ हमारे मुसल्मान का वजूद क्या है कुल्लो नफसिंजाइक तुलमोद हर नफस को मोद का मजा चिखना है हाँ फिर मर जाओगे तो पढ़ देंगे इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इलैही राजिएून खतम डिलेट तुम गए दुनिया से अब कपरस्तान में ले जाएंगे इसी मिट्टी से आये थे इसी मिट्टी में डाल रहा हूँ इसी मिट्टी से फिर उपर वाले बना के तुम्हें बेजेंगे इसका मतलब ये होता है नंगा आये थे नंगा जाएंगे लाइप में कोई सजदा दिया कोई घंटा बजाया जीवन को जिया, अपने दौलत, अपने प्रोपर्टी, अपने बिल्डिंग, अपने घर, सारे चीज को इस दुनिया में छोड़ के चले गिया, माइंड को चेंज करें, सोचें, और बस अगर मेरा कोई बोलने में गलती हुई हूँ, माफी चाहता हूँ, सौरी, बट ये वीडियो मेरा, इंटर्टर्मेंट सोच लीजिए, या समझदार सोच लीजिए, या मोटिवेट सोच लीजिए, ये लड़ने वाली नहीं है, अवरत का हम लोग करचदार हैं, अवरत हमारी करचदार नहीं है, लेकिन अवरत को नंगा घुमाया जाता है हमारे देश में लेकिन हमारे परधान मंतरी हमारे गरह मंतरी हमारे महिला मंडल मंतरी आज तक उसका कोई समझ सकते हैं I respect you ladies I respect you mother हम क्या है मर्द घंटा बजा सकता है और डंटा हिला सकता है और अपने गुरूर अपने मगरूर में जी सकता है और क्या बोले मतलब और ज्यादा बात को नहीं बढ़ाना चाहते हैं अल्ला हफिस दुआ में याद रखिएगा कटर पंती को थोड़ा फुरसत मिले तो खतम करिएगा ने तो हमारे आने वाले जो बच्चे लोग हैं हम तो मर जावेंगे आप मर जावेंगे हमारे बच्चे का बुनियाद को इस हाल में छोड़के ना मरें सुधरने का कोशिस करें थेंक यू मेरा भारत महान जै हिन जै भारत अल्ला हुखबर जै सिरी राम जो बोले दिल दरिया बाकी सब समंदर जहां से आये सब दिल के अंदर अल्ला अफिस दुआ में याद रखिएगा माई नेम इस अमजय दलियन सारी आयम नोट बगबग इंगलिस आयम दिहाती लोंडा जहार खंडी भाई अनली अन भजपूरी हिंदी बेंगोली ओके थेंक यू बाई